खरगोन जिले में लगातार बढ़ है कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या को देखते हुए प्रशासन द्वारा, सक्तरुक अपनाते हुए ग्रामीन ठेत्रों में प्रशासनिक अधिकारियों के साथ, राज्यों सो कर्मचारियों द्वारा पैटन इस्तल महेश्वर में दुक दुकानदारों की कोरोना सैंपल लिये गए, तरसलदार ने आगे बताया कि यहां विदेशी परेटकों का आना जाना साथ ही दुकानदार लोगों के सबसे अधिक संपर्क में रहते हैं, जिससे संक्रमन्ट पेलने का खत्रा अधिक रहता है, इसलिए हम दुकानदारों के स स्पेशल कैमपेंड में बोलें या फिर कोवीट को ट्रेस करने में कामपेंड के बारे में बोलें, तो हम लोगों ने की स्पेशल ड्राइव जिला पंचा तो कलेक्टर मेडम का प्राप्त हुआ था, कि रेंडम ली शॉप पे जाके आप सेंपलिंग ले, जिससे पता चल सक कोई कम्यूटी में मास स्केल पे इस्प्रेट तो नहीं हुआ है, तो आज हमारे दुआरा पचास का हमको टारगेट दिया गया था, और उस पचास के टारगेट में हम लोगों ने फोटी तो अभी कर लिया था था थोड़ी तर पहले तक, उस फोटी में हम लोगों ने हर ए पूरी बेचने वाले और सब्जी बेचने वाले मिठाई की दुकान लगफख सभी को हम लोग ने सैंप्लिंग किया है और सबसे बहुत रही कि सभी रिपोर्ट से नेगेटिव मिली है अभी तक तो हम लोग ने इस और ध्यान नहीं दिया था लेकिन चुकि अब जिला इसतर से निर्देश प्राप्त हो रही कि हर एक दुकानदार का करना है और आने वाले समय में हम लोग यहां जो भार से लोग आ रहे हैं हम उसका अभी तो इस समय जो हमारा चेक पॉइंट है उस पर हम सैंप्लिंग कर रहे हैं लेकिन आने वाले समय में आप जिस तरह से बोल रहे हैं तो अगर निर्देश मिलते हैं तो हम विदेशों से आने वाले और जो भाहर से आने वाले हैं हम लोग उनका भी सैंप्लिंग करेंगे हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तरें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें